हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Saurabh computer पे। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं CISF की जो वैकेंसी आई है कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए, उसके बारे में। मैं आपको बता दूं कि आज के वीडियो में मैं आपको इस वैकेंसी से संबंधित सारी जानकारी दूंगा, जैसे कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, आपका अप्लाई करने की डेट कब से रहेगी, लास्ट डेट कब से रहेगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के वीडियो में बताऊंगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। अब हम बात करते हैं इसके पोस्ट के बारे में। दोस्तों, इसकी जो पोस्ट है वो कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए है। इसका जो नोटिफिकेशन है वो आज ही जारी हुआ है। इसकी जो टोटल वैकेंसी रहेगी वो 787 पदों के लिए रहेगी। इसका जो ब्रीफ इंफॉर्मेशन बताया गया है उसमें बताया है कि CISF ने अपनी नोटिफिकेशन अनाउंस कर दी गई है, जिसमें बताया है कि कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए वैकेंसी रिलीज़ हो चुकी है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो इस वैकेंसी के डिटेल्स को पढ़ के अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आते हैं तो इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसमें कैंडिडेट की फ़ीस कितनी लग रही है। तो मैं आपको बता दूं, जनरल और ओबीसी वालों के लिए इसमें जो फ़ीस लग रही है फॉर्म फिल करने की वो हंड्रेड रुपीज़ लग रही है। एसटी, एससी और ईएसएम वालों के लिए इसमें कोई भी फ़ीस नहीं लग रही है। इसका जो मोड ऑफ पेमेंट रहेगा वो ऑनलाइन रहेगा। अब हम बात करते हैं इसकी इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में। इसकी जो फॉर्म अप्लाई करने की डेट है वो चालू हो रही है 21 नवंबर 2022 से, और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 20 दिसंबर 2022 तक रहेगी। दोस्तों, आप 20 दिसंबर तक इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं इसके फिजिकल क्राइटेरिया के बारे में। इसमें जो आप कैंडिडेट की हाइट के बारे में बताया गया है कि जो कैंडिडेट की हाइट मांगी है अनुसूचित जनजाति को छोड़ के वो मेल कैंडिडेट की रहेगी 165 सेंटीमीटर और फीमेल कैंडिडेट की रहेगी 155 सेंटीमीटर। और शेड्यूल ट्राइब वालों के लिए इसमें मेल की जो हाइट रहेगी वो 162.5 सेंटीमीटर रहेगी और फीमेल के लिए रहेगी 150 सेंटीमीटर। अब हम बात करते हैं इसके वेट क्राइटेरिया के बारे में। इसमें जो कैंडिडेट शेड्यूल ट्राइब को छोड़ के, अनुसूचित जनजाति को छोड़ के जो मेल कैंडिडेट रहेंगे उनकी जो वेट रहेगा वो 77 से 82 के बीच में रहेगा, जिसमें मिनिमम एक्सपांशन 5 सीएमएस का रहेगा दोस्तों। और एसटी वालों के लिए सिक्स सेवेंटी सिक्स से 81 सीएमएस मिनिमम उनको भी 5 सीएमएस की एक्सपांशन रहेगी। इसके बाद हम बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। इसमें मिनिमम एज है 18 इयर्स और मैक्सिमम एज रहेगी 25 इयर्स। इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो सिर्फ टेंथ पास मांगा है, इसमें और कोई अदर क्वालिफिकेशन नहीं मांगा है। जो भी कैंडिडेट टेंथ पास है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते।